Chapter 23 scalar और dot product exercise 23.2 में हम करेंगे कोसाइन फॉर्मूले का प्रूफ। किसका प्रूफ करेंगे? कोसाइन फॉर्मूले का प्रूफ। देखो फर्स्ट EXAMPLE दी है, कोसाइन फॉर्मूला है हमारे पास, if A B C are the lengths of the side opposite respectively to the angle A B C of a triangle A B C, show that, ये इसके नीचे भी लिखना था टू बी सी। देखो फर्स्ट पार्ट है cos A equal to B square plus C square minus A square upon two B C. इसी तरह सेकंड और थर्ड पार्ट दिया हुआ है, ठीक है। अब इसका प्रूफ देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले आप क्या करो, देखो ए बी सी क्या दिए हुई हैं, साइड्स हैं एक ट्राइंगल की ए बी सी की, और ए बी सी एंगल्स हैं, और हमें ये प्रूफ करना है, ठीक है। तो एक ट्राइंगल बना लो पहले, ये ट्राइंगल, ये ए रख लो नाम इसका, ये बी, ये सी, ठीक है। ए के सामने इस, इसको ए वेक्टर कह दो, बी के सामने बी वेक्टर और सी के सामने सी वेक्टर, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद देखो हम एंगल्स निकालते हैं। देखो आपको लग रहा होगा ए, पहले तो डायरेक्शन दे दो, हाँ डायरेक्शन इसकी इस, इस हिसाब से दे देते हैं, ये इसको ऐसे दे दो, ठीक है। अब देखो आ, क्या बोल रहा था मैं, अगर आप, आप देखो आपको एंगल ए और सी के बीच में क्या एंगल दिख रहा है, ये एंगल बी नहीं होगा, एंगल ए और सी के बीच में, एंगल ए और सी के बीच में ये वाला एंगल होगा। अब यहां से इसको प्रोड्यूस करो, ये एंगल होगा, इस एंगल को नाम दे दो पाई माइनस बी, ठीक है। इसी तरह ए और बी के बीच में एंगल ए नहीं, ये सी नहीं होगा, क्या होगा ये पाई माइनस सी। समझ आई मेरी बात। इसी तरह एंगल बी, बी और सी के बीच में एंगल ए नहीं होगा, इसका, इसका एंगल होगा pi minus A, pi minus A. समझ आई मेरी बात, ठीक है। पाई माइनस सी देखो कैसे आया, ये पूरा सी है ना, ये एंगल सी है और ये पूरा 180 होता है, ये लीनियर पेयर है। तो अगर मैं 180 में से ये एंगल माइनस कर दूं तो मेरे को ये मिलेगा, ठीक है। तो याद रखो ए और बी के बीच में कौन सा एंगल होगा, सी नहीं कहेंगे उसको, पाई माइनस सी कहेंगे, ठीक है। समझ आई मेरी बात। अब हम यहाँ पे इसका प्रूफ करने के लिए क्या करेंगे, ट्रायंगल लॉ यूज करेंगे। तो आ जाओ फर्स्ट पार्ट में, इन ट्रायंगल एबीसी, देखो ट्रायंगल लॉ हम यूज करने जा रहे हैं by triangle law of vector.
ट्रायंगल, ये इसको अच्छे से बना लो, ये ए है, ठीक है, ये बी, ये सी। ट्रायंगल ऑफ वेक्टर क्या कहता है, B C plus C A, B C vector plus C A vector equal to B A vector. यही होता है ना अपोजिट्स, इसका ऑर्डर कैसा होता है, इसी फॉर्म में लेते हैं ना, जो सेम ऑर्डर है उसको प्लस और अपोजिट वाले को इक्वल टू में लगा दिया, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ पे क्या करने लगा हूँ, इसको लिख रहा हूँ B C vector plus C A vector, इसको ना इसकी डायरेक्शन चेंज कर रहा हूँ, इसको बी ए को ए बी कर रहा हूँ। देखो जब आप डायरेक्शन चेंज करते हो तो बाहर नेगेटिव साइन आ जाता है, है ना। अब क्या करो, ये जो बी सी है ना, बी सी देखो किसके इक्वल है, बी सी है ए वेक्टर के इक्वल, तो इसको ए वेक्टर लिख दो। सी ए देखो किसके बराबर है, सी ए है बी वेक्टर के बराबर, और ए बी देखो किसके बराबर है, ए बी है सी वेक्टर के बराबर, ठीक है। अब देखो इसके बाद देखो आपने फर्स्ट पार्ट, आपने फर्स्ट पार्ट के हिसाब से चलना है। देखो यहाँ पे बी प्लस सी है, B square plus C square है ना, तो आपने क्या करना है, बी और सी को एक तरफ करना है, ए को अलग करना है। जब आप सेकंड पार्ट करोगे ना तो उसमें आपको सी और ए को एक तरफ रखना होगा, ठीक है। सी को इधर ले आओ और ए को उधर ले जाओ, ये ए इधर आ जाएगा, ठीक है। मेरी बात समझ आई? अगर आपको फर्स्ट पार्ट प्रूफ करना है तो बी और सी को एक तरफ, अगर आपको सेकंड पार्ट प्रूफ करना है सी और ए को एक तरफ करना है, अगर आपको थर्ड पार्ट प्रूफ करना है तो ए और बी को एक तरफ करना है, ठीक है। अगला काम क्या करो, दोनों तरफ स्क्वेयरिंग कर दो, स्क्वेयरिंग बोथ साइड। स्क्वेयरिंग करने से क्या होगा, यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगेगा। क्या होगा, A square plus B square plus two B dot C, और यहाँ इसका भी स्क्वायर करोगे तो ये, ये बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि माइनस का स्क्वायर प्लस हो गया। अच्छा अब देखो यहाँ पे बी डॉट सी की डेफिनेशन लगाओ, क्या होती है, magnitude of B magnitude of C cos. अब एंगल देखो किस, किस इसका एंगल क्या है, बी और सी के बीच में एंगल देखो क्या है, ये बी है ये सी है, बी और सी के बीच में एंगल देखो, ये मत लिख देना, बी और सी के बीच में एंगल ये नहीं आएगा, एंगल ए नहीं आएगा, पाई माइनस ए आएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना, पाई माइनस ए, ठीक है। अच्छा अब एक बात सुनना ध्यान से, मैग्नीट्यूड ऑफ ए को ना हम ए बी लिख सकते हैं, मैग्नीट्यूड ऑफ बी को हम बी भी लिख सकते हैं, और मैग्नीट्यूड ऑफ सी को हम सी भी लिख सकते हैं, ठीक है। मैं ये यूज करूंगा, बी की जगह सिंपल बी, सी की जगह सिंपल सी, फिर यहाँ पे भी टू बी सी, समझ आ गई। और कॉस 180 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, कॉस 180 माइनस थीटा होता है माइनस कॉस थीटा, क्या होता है माइनस, यहां माइनस लगा दो, माइनस कॉस ए और इसको भी ए स्क्वायर लिख दो, ठीक है। अगला काम क्या करो, ये पूरी टर्म इधर ले आओ और इसको इधर ले जाओ, ये बनेगा B square plus C square, ये ए स्क्वायर इधर आएगा, equal to two B C cos A. यहाँ से कॉस ए की वैल्यू निकाल लो, टू बी सी को इसके नीचे ले आओ तो कॉस ए क्या हो जाएगा, B square plus C square minus A square upon ये टू बी सी इसके नीचे आ जाएगा। देखो ये हमारे पहले पार्ट का प्रूफ हो गया, ठीक है। देख लो यहाँ पर, ये देखो, इसी तरह आप खुद सेकंड और थर्ड पार्ट करोगे। देखो सेकंड पार्ट करने के लिए आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना, बस जैसे ये रखा ना हमने, यहाँ तक तो आपको बिल्कुल सेम करना है। इसमें सी और ए को एक तरफ कर लेना, मतलब इसको ए को इधर ले आना और बी को इधर ले आना, ऐसा लिखना C plus A vector equal to minus B vector, फिर आप स्क्वेयरिंग कर लेना तो प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। जब सी और ए के बीच में एंगल लिखना होगा, ये सी और ए देखो कहाँ है, ये सी और ए है, तो इनके बीच एंगल पाई माइनस बी लिख देना, ठीक है। तो सेकंड और थर्ड पार्ट को सिमिलरली कर लेना। तो ये हमारा किसका प्रूफ हो गया, कोसाइन फॉर्मूले का प्रूफ हो गया। एग्जाम्पल टू है हमारे पास। अब दूस-, पहला फॉर्मूला हमने कौन सा प्रूफ किया, अ, कोसाइन फॉर्मूला। दूसरे फॉर्मूले का नाम है प्रोजेक्शन फॉर्मूला, इसको प्रोजेक्शन फॉर्मूला कहते हैं, ठीक है। देखो वही सेम है, ए बी सी लेंथ दी हुई है, side opposite respectively to the angle A B C of a triangle A B C, show that करना है। प्रोजेक्शन फॉर्मूला होता है पहले पार्ट का, A equal to B cos C plus C cos B, ठीक है। तो देखो क्या करेंगे, वही सेम जैसे हमने उसमें किया, पहले एक ट्रायंगल बना लो ए बी सी, इस ए के सामने वाले को ए वेक्टर, बी के सामने वाले को बी वेक्टर और सी के सामने वाले को सी वेक्टर, ठीक है। अच्छा, अब ए और सी के बीच में एंगल क्या होगा, बी नहीं होगा, क्या होगा, पाई माइनस बी। इसको यहां से प्रोड्यूस कर लो, पाई माइनस बी, ठीक है। पाई कैसे हो गया, ये पूरा 180 है, ये लीनियर पेयर होता है ना, 180 में से ये एंगल माइनस करोगे तो ये मिलेगा। अच्छा, इसी तरह ए और बी के बीच का एंगल वो क्या होगा, पाई माइनस सी। इसी तरह बी और सी के बीच का एंगल वो क्या होगा, पाई माइनस ए, ठीक है। अब हमें ये चीज़ प्रूफ करनी है, तो वही सेम जैसे हमने फर्स्ट पार्ट में ट्रायंगल ऑफ वेक्टर लगाया था, इधर भी लगा लो। इसकी डायरेक्शन देखो ऐसे, यहाँ से इसको इस हिसाब से दे दो, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रायंगल लगा, इन ट्रायंगल ए बी सी, ये हम फर्स्ट पार्ट का प्रूफ कर रहे हैं, by triangular law of vector.
क्या होता है, बी सी, देखो सेम ऑर्डर के आपने प्लस करने हैं, बी सी प्लस सी ए और इक्वल टू, देखो मैं ए बी नहीं लिख रहा, मैं अपोजिट ऑर्डर लिख रहा हूं इसका, बी ए है ना, यही होता है ना ट्रायंगल ऑफ वेक्टर। अब बी ए को उल्टा कर दो, बी ए को उल्टा करोगे तो क्या आएगा, माइनस ए बी, है ना, ए बी को इधर ले आओ, ये बनेगा प्लस ए बी वेक्टर, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यूज डाल दो। सबसे पहले बी सी की वैल्यू देखो क्या है, ए, सी ए की वैल्यू बी वेक्टर और ए बी की वैल्यू सी वेक्टर। अच्छा, अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, देखो यहाँ पे प्रूफ करना है A equal to B cos C plus C cos B. तो आपने क्या करना है, ये जो ए है ना, ए को, ए वाले को एक तरफ रखना है, बाकी दोनों उधर ले जाने हैं, ठीक है। ए वाले को एक तरफ रखो और बाकी दोनों को उधर ले जाओ, यहां तक हो गया। अब आपने क्या करना है, यहां पे दोनों तरफ dot product करना है ए से। क्या करना है, taking dot product on, taking dot product both side by A vector, मतलब दोनों तरफ ए वेक्टर से मल्टीप्लाई करना है, ऐसा समझ लो। दोनों तरफ ए वेक्टर से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, देखो यहां भी कर दिया, यहां भी कर रहे हैं और यहां भी कर दिया, ठीक है। अब ए डॉट ए किसके इक्वल होता है, ए डॉट ए होता है मैग्नीट्यूड ऑफ ए का स्क्वायर, ठीक है। ए डॉट बी की डेफिनेशन लगाओ, magnitude of A, magnitude of B, cos. अब ए और बी के बीच में एंगल देखो क्या है, ए और बी के बीच में पाई माइनस सी, ठीक है। इसी तरह ए और सी के बीच में लगाओ डेफिनेशन। अब ए और सी के बीच में एंगल देखो क्या है, ये ए, ये सी, पाई माइनस बी, ठीक है। इसको मैंने बताया, इसको ए स्क्वायर लिख सकते हैं, इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए बी। और कॉस 180 माइनस थीटा क्या होता है, माइनस कॉस थीटा, तो ये प्लस हो जाएगा, कॉस सी बनेगा। इसी तरह माइनस ये ए सी हो जाएगा और कॉस 180 माइनस थीटा भी क्या हो जाएगा, प्लस कॉस बी। यहां से ए कॉमन निकालो, ये बनेगा B cos C plus C cos B, ये और ये कट गया, ये हो गया हमारे फर्स्ट पार्ट का प्रूफ। इसी तरह मैं एक पार्ट और करा देता हूँ, सेकंड वाला भी करा देता हूँ। ये देखो फर्स्ट पार्ट का प्रूफ हो गया ना, ठीक है। अब सेकंड पार्ट का भी प्रूफ कर लेते हैं, थर्ड वाला आप खुद कर लेना। देखो बिल्कुल सेम यहां तक तो सारा सेम लिखना है, A plus B plus C equal to zero. अब आपने करना क्या है, बी वाले को एक तरफ कर देना है। जैसे मैंने यहाँ पे ए वाले को एक तरफ किया ना, सेकंड पार्ट के लिए क्या करना है, बी वाले को एक तरफ करना है, ठीक है। तो देखो सेकंड पार्ट यहां तक तो सेम करना है, तो सीधा यहां से ले लेते हैं A plus B plus C equal to zero, ठीक है। अब आपने क्या करना है, बी प्लस सी को एक तरफ करना है, नहीं बी, बी को एक तरफ करना है, ये दोनों उस तरफ ले जाओ, फिर वही दोनों तरफ डॉट प्रोडक्ट लेना है बी से। देखो दोनों तरफ डॉट प्रोडक्ट ले रहा हूँ बी से, मतलब बी दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर लो, ऐसे समझ लो, ठीक है। अब बी डॉट बी को हम क्या लिख सकते हैं, मैग्नीट्यूड ऑफ बी का स्क्वायर। यहाँ पे बी, इसकी डेफिनेशन लगाओ, ये बनेगा magnitude of B, magnitude of A. B और ए के बीच में एंगल देखो क्या था, बी और ए के बीच में एंगल, बी और ए के बीच में एंगल था पाई माइनस सी, क्या था, कॉस पाई माइनस सी। फिर बी, इसकी भी डेफिनेशन लगाओ, magnitude of B, magnitude of C, और बी और सी के बीच में एंगल था पाई माइनस ए, ठीक है। इसको सेम, इसको बी का स्क्वायर लिख दो, ये बी ए, ये cos 180 minus theta minus plus हो जाएगा, नेगेटिव होता है ना सेकंड क्वाड्रेंट में। फिर ये बी सी बनेगा और ये भी प्लस हो जाएगा कॉस ए। देखो बी कॉमन निकाल के कट जाएगा, यहाँ से बी कॉमन निकालोगे इसके साथ कट जाएगा, तो डायरेक्ट लिख रहा हूँ A cos C plus B, B cos A, A cos C plus B cos A. ये हो गया हमारे सेकंड पार्ट का प्रूफ, ठीक है। यहाँ पे ठीक कर लेना, यहाँ पे, यहाँ पे एक सेकंड मुझे देखने दो क्या था, यहाँ पे सी कॉस था ना, सी कॉस ए, तो फिर यहाँ पे सी होना चाहिए, ये सी होना चाहिए, हाँ ठीक तो है, हाँ तो इसको पहले लिख दो ना। अच्छा बी कटा तो यहाँ सी आना चाहिए ना, हाँ हो गया प्रूफ। देखो सी को पहले लिख दो, ए को बाद में लिख दो, है ना, मतलब इसको ऐसा लिख दो, सी पहले, C cos A plus A cos C, है ना। ये हो गया हमारे सेकंड पार्ट का प्रूफ। थर्ड पार्ट आपको सिमिलरली खुद ही करना है ऐसे ही। तो ये होगी हमारी दो एग्जाम्पलें कंप्लीट। एग्जाम्पल 3 है हमारे पास, prove using vectors the medians to the base of an isosceles triangle is perpendicular to the base. देखो क्या कहता है, हमें वेक्टर से प्रूफ करना है कि जो मीडियन है किसका, आइसोसेलेस ट्रायंगल का, वो परपेंडिकुलर होना चाहिए बेस के बराबर। देखो मैं आपको समझाता हूँ, ये मान लो कोई एक ट्रायंगल है, थोड़ी सीधी बना लेना, थोड़ी मेरे से टेढ़ी बन गई है। ये ए मान लो, ये बी मान लो, ये सी मान लो। ये देखो मैं यहाँ से एक मीडियन ड्रॉ कर रहा हूँ ए डी, ठीक है। तो हमें प्रूफ करना है, टू प्रूफ ये जो ए डी है ना, ये इसके परपेंडिकुलर होना चाहिए, A D is perpendicular to B C. ये चीज हमें प्रूफ करनी है। क्या प्रूफ करना है, A D is perpendicular to AD is perpendicular to BC, ठीक है। उसके लिए हमें क्या, क्या प्रूफ करना पड़ेगा? उसके लिए हमें ये चीज़ प्रूफ करनी पड़ेगी कि इन दोनों का DOT PRODUCT जीरो के बराबर होना चाहिए। यही होता है ना परपेंडिकुलर की कंडीशन, ठीक है। अच्छा, अब देखो आपने सपोज कर लेना ये जो वेक्टर है ना ए, ये जो पॉइंट ए है ये जीरो वेक्टर है, ठीक है, और इसके पॉइंट्स मान लो, मतलब ये ओरिजिन है, ये पॉइंट ओरिजिन है, और ये जो बी पॉइंट है इसको बी वेक्टर मान लो और इस पॉइंट को सी वेक्टर मान लो, ठीक है। अच्छा, अब सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, और इनकी डायरेक्शंस भी ले लो। देखो सबसे पहला काम क्या करो, एडी निकालो, फिर बीसी निकालेंगे, ठीक है। तो पहले बीसी निकाल लो, बीसी तो आसान ही है। बीसी में देखो कैसे निकलेगा, देखो ये इनिशियल है, ये टर्मिनल है, तो क्या, क्या करते हैं हम, टर्मिनल माइनस इनिशियल, यही करते हैं ना, टर्मिनल माइनस इनिशियल, तो सी माइनस बी वेक्टर, समझ आया? ये इनिशियल था, ये टर्मिनल था, ये इनिशियल पॉइंट है, ये टर्मिनल पॉइंट है, तो टर्मिनल को इनिशियल से माइनस करेंगे वो बीसी वेक्टर मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब हमें चाहिए एडी। एडी के लिए क्या करो, सबसे पहले आपको ये डी पॉइंट चाहिए। अब देखो ये मीडियन है ना, तो मीडियन है तो ये मिड पॉइंट का काम करेगा, तो मिड पॉइंट कैसे निकलता है, since D is the mid point of, mid point of BC, तो डी के कोऑर्डिनेट्स कैसे मिलेंगे, आपने क्या करना है, इन दोनों को प्लस डिवाइडेड बाय टू, यही होता है ना मिड पॉइंट का formula, this vector plus this vector upon two, ठीक है। अब निकालो एडी, अब क्या निकालेंगे, एडी। एडी देखो कैसे मिलेगा, देखो ये पॉइंट आ गया B vector plus C vector upon two, ठीक है। एडी के लिए क्या करना है, देखो ये इनिशियल पॉइंट है, ये टर्मिनल पॉइंट है, तो टर्मिनल को इनिशियल से माइनस करो। टर्मिनल क्या है, B vector plus C vector upon two minus initial point है जीरो वेक्टर, तो जीरो वेक्टर तो वैसे ही जीरो होता है, तो आप इसको सिंपल ऐसे लिख दो, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, इसको इक्वल टू जीरो प्रूव करेंगे, तो हम लेते हैं A D dot B C vector. यहाँ पे ए डी की वैल्यू डालो, ए डी की वैल्यू देखो क्या है, B vector plus C vector upon two dot, फिर बी सी की वैल्यू, बी सी की value C vector minus B vector, ठीक है। ये टू बाहर निकाल दो, B vector plus C vector को हम ऐसा भी लिख सकते हैं ना, C vector plus B vector लिख सकते हैं ना ऐसा, और इसको सेम रखो, ठीक है, अब ये क्या बन रहा है, A plus B A minus B, A plus B into A minus B क्या होता है, A square, A square minus B square, यही होता है ना, A square minus B square, ठीक है। अच्छा, अब देखो सी वेक्टर को हम ऐसा भी लिख सकते हैं, सी स्क्वायर और बी स्क्वायर, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, जो मैं स्टार्टिंग में बताना भूल गया था वो फिर बता देता हूँ, ये चीज़ मैंने बताई नहीं। देखो ये आइसोलेस ट्रायंगल है, given triangle A B C is isosceles, ये लिख लेना स्टार्टिंग में। ये कौन सी ट्रायंगल है, आइसोलेस ट्रायंगल। आइसोलेस ट्रायंगल में क्या होता है, दो साइड्स इक्वल होती है, मतलब A B equal to A C होगा, A B equal to A C, ठीक है। अब ए बी देखो कैसे निकालते हैं, अभी बताया मैंने, टर्मिनल माइनस इनिशियल, तो B vector minus zero vector, वो क्या होगा, बी वेक्टर, और बी वेक्टर को हम बी लिख रहे हैं क्योंकि यहाँ पे मैग्नीट्यूड है, ठीक है, ये वेक्टर नहीं है, मैग्नीट्यूड है। और ए सी क्या होगा, सी माइनस जीरो, तो वो सी आ जाएगा। अब देखो बी इक्वल टू सी है, तो यहाँ पे यूज करो, सी की जगह मैं बी लिख रहा हूँ, क्यों, because B equal to C, और आप यहाँ ये लिख सकते हो triangle is isosceles, triangle is isosceles, ठीक है। तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो कितना आ गया, one by two into zero, तो जीरो आ गया। तो हमने क्या प्रूफ कर दिया, A D dot B C equal to zero, तो hence A D is perpendicular to B C. तो ये हो गया हमारे एग्जाम्पल थ्री का प्रूफ। एग्जाम्पल फोर है हमारे पास, prove using vectors if two medians of a triangle are equal then it is isosceles. देखो हमें क्या प्रूफ करना है, एक ट्रायंगल के अगर दो मीडियंस हैं, दोनों इक्वल हैं, तो प्रूफ करो वो ट्रायंगल आइसोलेस होनी चाहिए, ठीक है। तो देखो कैसे करेंगे, पहले तो एक ट्रायंगल बना लो, ये आ गई ए बी सी, फिर से इसको जीरो वेक्टर रख लो, ये पॉइंट हो गया जीरो वेक्टर, मतलब जीरो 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 ओरिजिन हो गया, ठीक है। फिर इस पॉइंट को रख लो बी वेक्टर और इस पॉइंट को रख लो सी वेक्टर। हमें क्या प्रूफ करना है, ट्रायंगल क्या होना चाहिए, आइसोलेस, मतलब हमें टू प्रूफ करना है कि A B equal to A C होना चाहिए, ठीक है, A B equal to A C होना चाहिए। और इसके लिए ये भी लिख दो डैट इज ए बी क्या होगा, ए बी क्या होगा, टर्मिनल माइनस इनिशियल, मतलब बी माइनस जीरो, तो वो बी होगा, और इधर भी सी माइनस जीरो। देखो मैं इसमें वेक्टर इसलिए नहीं डाल रहा क्योंकि ये ए बी और ए सी मैग्नीट्यूड है, तो मैग्नीट्यूड को हम सिंपल बी और सी भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो हमें ये चीज़ प्रूव करनी है। अच्छा, अब क्वेश्चन में देखो क्या दिया है, दो मीडियंस हैं और वो दोनों मीडियंस इक्वल हैं, तो पहले दो मीडियंस बना लो, ये आ गया एक मीडियन और ये आ गया दूसरा मीडियन।
ठीक है, इसका नाम रख लो, इसको ई नाम दे दो, इसको एफ नाम दे दो। अच्छा, अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इनकी ना लेंथ निकालते हैं। ये किसके बराबर होगा? देखो ई जो है ना ए बी का मिड पॉइंट है, है ना, ई जो है वो ए बी का मिड पॉइंट है, तो मिड पॉइंट कैसे निकालते हैं, B vector plus zero vector upon two, तो मतलब ये पॉइंट हो गया बी, बी अपॉन टू, क्योंकि जीरो तो जीरो ही हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह एफ क्या होगा, एफ जो है वो ए सी का मिड पॉइंट है, मतलब C vector plus zero vector upon two, मतलब ये आ जाएगा सी वेक्टर अपॉन टू। फिर हम सी ई की वैल्यू निकालेंगे और बी एफ की वैल्यू निकालेंगे। ठीक है, आप यहाँ पे गिवन लिख लो, given C E equal to B F, दोनों मीडियंस इक्वल हैं, C E equal to B F. ठीक है, मतलब इसका मैग्नीट्यूड इक्वल है, क्या इक्वल है, मैग्नीट्यूड इक्वल है। ठीक है, अच्छा सबसे पहले ये लिख लो, since E and F are the mid point, are the mid point of, किसका मिड पॉइंट है, ई ए बी का, और दूसरा क्या है, एंड एफ किसका मिड पॉइंट है, ए सी का। ठीक है, तो ई के कोऑर्डिनेट्स क्या आ जाएंगे, ई क्या आ जाएगा, ई आ जाएगा, ये मैंने अभी बताया था ना, B vector plus zero vector upon two, तो वो हो जाएगा बी वेक्टर अपॉन टू। इसी तरह एफ क्या आ जाएगा, एफ आ जाएगा C vector plus zero vector upon two, वो हो गया सी वेक्टर अपॉन टू। ठीक है, अच्छा अब आप देखो सी ई वेक्टर, सबसे पहले सी ई वेक्टर निकालो। सी ई वेक्टर क्या होगा, मैंने क्या बताया था, terminal minus initial. C E में ये टर्मिनल है, ये इनिशियल है, टर्मिनल को इनिशियल से माइनस करो, C minus B vector upon two, इसका एलसीएम ले लो, ये बनेगा। ठीक है, सी आ गया, फिर बी एफ, बी एफ के लिए क्या बताया, ये टर्मिनल है, ये इनिशियल है, terminal minus terminal minus initial, मतलब C vector upon two minus C vector upon two minus B vector. मैंने यहाँ पे गलत लिख दिया ना, हम्म, यहाँ ठीक करना, मैंने यहाँ गलत लिख दिया। सी ई वेक्टर था terminal minus initial, terminal था बी बाई टू था, B by two minus C आना था, तो इसका एलसीएम ले लो, ये बनेगा B vector minus two C vector. ठीक है, इसी तरह इसका भी एलसीएम ले लो, C vector minus two B vector upon two. अब गिवन है कि दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है, और याद रखना हमें प्रूफ करना है बी इक्वल टू सी, मतलब हमें प्रूफ करना है A B equal to A C. ठीक है, तो गिवन है हमारे पास magnitude of C E equal to magnitude of B F, यहाँ पे इनकी वैल्यूज डाल दो, या एक काम करो स्क्वेयरिंग करके डालो वैल्यू, स्क्वेयरिंग करने से ईजी हो जाएगा।
ठीक है, अब यहाँ पे सी ई की वैल्यू डालो। सी ई की वैल्यू आपके सामने है, B vector minus two C vector upon two का होल स्क्वायर, और यहाँ पे बी एफ की value C vector minus two V B vector upon two का होल स्क्वायर। यहाँ पे लगाओ ए माइनस बी का whole square. A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, A square magnitude of B का square plus B square, two का square four upon C square minus two A B, two two ज़ा four, magnitude of B magnitude of C, ठीक है, और अपॉन टू का स्क्वायर फोर। और इधर भी सेम यही फॉर्मूला लगाओ, magnitude of C square plus four magnitude of B square minus four magnitude four magnitude of B magnitude of C upon four. नहीं, यहाँ पे गलत लिख रहा हूँ मैं, यहाँ पे बी डॉट सी आएगा और यहाँ भी बी डॉट सी आएगा, ठीक है। ये फोर और फोर कैंसिल। अच्छा, जब अब ये फोर और फोर कट जाएगा ना, अगले स्टेप में यही दोबारा लिखोगे तो देखो ये टर्म और ये टर्म सेम है, ये कैंसिल हो जाएगी। अब क्या करो, बी वाले एक तरफ कर लो, यहाँ पे four magnitude of C square लिखो और ये, ये इधर ले आओ, ये इधर आएगा मैग्नीट्यूड ऑफ सी स्क्वायर, ये फोर यहाँ रखो, फोर मैग्नीट्यूड ऑफ बी का स्क्वायर और इसको इधर ले आओ, ठीक है। ये बनेगा three magnitude of C square, ये चार है एक है, चार में से एक गया तीन। इसी तरह यहाँ भी ये चार है ये एक है, चार में से एक गया तीन, ये तीन और तीन कैंसिल, ठीक है। तो क्या आ गया, मैग्नीट्यूड ऑफ सी का square equal to magnitude of B का स्क्वायर। अब आप क्या करो, taking positive, taking positive square root on both side. Root लगाने से क्या होगा, रूट लगाने से इसका स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो ये बनेगा magnitude of C equal to magnitude of B, जिसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं सी इक्वल टू बी। तो ये बन गया B equal to C, B equal to C आ गया। और बी किसके बराबर था, बी हमने लिया था ए। अब देखो बी किसके बराबर मैंने बताया था, बी बताया था ए बी के बराबर और स्टार्टिंग में सी बताया था ए सी के बराबर। तो जब एक ट्राइंगल की दो साइड्स बराबर हो जाए तो hence triangle is isosceles, triangle is isosceles. ये हो गया हमारा प्रूफ।